So hello everyone, welcome back to our channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अब्रॉड स्टडी के बारे में। तो इंडिया में बहुत सारे स्टूडेंट का सपना होता है कि हम अब्रॉड जाके अपनी स्टडी कंप्लीट करें और एक अच्छी जॉब लें। इंडिया में हर साल लाखों स्टूडेंट आउट ऑफ इंडिया जाते हैं स्टडी करने, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट सक्सेस होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट सक्सेस नहीं भी होते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे एक्सपेंसेस करके वापस आ जाते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो समझदारी भरा कदम उठाते हैं, जिससे कि अपने एक्सपेंसेस को मिनिमाइज करते हुए एक अच्छी यूनिवर्सिटी से अपना कोर्स कंप्लीट करते हैं और वहां से एक अच्छी खासी जॉब भी ले लेते हैं। तो बहुत सारे बच्चों की डिमांड भी आ रही थी, बहुत सारे स्टूडेंट चाह रहे थे कि मैं एक ऐसी वीडियो बनाऊं जिसमें एक बहुत अच्छा कोर्स आपको बताऊं जहां से कि मास्टर्स आप अपनी कंप्लीट कर सकें। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे अब्रॉड स्टडी के बारे में और मैं आप सभी को बताऊंगा एक बहुत ही बजट मास्टर्स डिग्री के बारे में जो कि आप वर्ल्ड की टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी में से एक यूनिवर्सिटी से कंप्लीट कर सकते हैं और अपने यूएस जाने का जो सपना है वो पूरा कर सकते हैं, अब्रॉड स्टडी अपनी कंप्लीट कर सकते हैं, साथ ही में अपने बहुत सारे पैसे भी बचा सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल मैं आप सभी को दूंगा क्योंकि आपकी डिमांड पर ही ये वीडियो बनाई जा रही है। तो काफ़ी दिन से मैं इस चीज़ पे सर्च कर रहा था, तो जब जाके मुझे फाइनली एक ऐसी वेबसाइट मिली और एक ऐसी जगह मिली जहां पे जाके आप ईजिली जा सकते हैं और वहां से अपनी मास्टर्स कंप्लीट कर सकते हैं और एक अच्छी खासी जॉब भी ले सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में भी आप सभी को इसी तरीके की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो देखिए यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी के साथ कुछ डेटा है जो कि शेयर करना चाहूंगा। तो यहाँ पे आप सभी को मैं जो बताने वाला हूँ वो आप सभी को बताने वाला हूँ हाइब्रिड मास्टर्स डिग्री के बारे में। तो यहाँ पे देखिए हाइब्रिड और फुल टाइम ऑन कैंपस में आपको एक बेसिक डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे जिस कोर्स के बारे में, जिस मास्टर्स डिग्री के बारे में बताऊंगा तो वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ एआई और आपकी मशीन लर्निंग की मास्टर मास्टर डिग्री रहेगी। तो आप अपनी मास्टर्स एआई में और मशीन लर्निंग में कंप्लीट कर सकते हैं। आप सभी जानते हैं जैसे कि चैट जीपीटी हो गया, जब से चैट जीपीटी आया पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है, तो फ्यूचर भी बहुत अच्छा है। एआई की बात कर लें या आप मशीन लर्निंग की बात कर लें। अब इसमें जो आपका ये हाइब्रिड प्रोग्राम रहेगा इसमें देखिए कुछ चीजें हैं जो कि आपको यहाँ से सबसे पहले समझ में आ जाएंगी, क्योंकि सबसे पहले जो मेन चीज आती है वो आती है बजट, कि हमारा बजट अलाउ करता है कि नहीं करता कि हम बाहर जाके स्टडी कर पाए या नहीं कर पाए। तो यहाँ पे क्या है कि आपके जो वन थर्ड में ही आपका काम हो जाएगा, जहां आप हंड्रेड रुपीज एक्सपेंस करने वाले हैं वहां केवल थर्टी थ्री रुपीज में अगर आपका काम हो जाता है तो डेफिनेटली हर किसी का बजट अलाउ कर सकता है। अब जैसे कि अगर मैं हाइब्रिड के बारे में बात करूं और फुल टाइम ऑन कैंपस के बारे में बात करूं तो दोनों ही कंपैरिजन आपके सामने है। जैसे कि ट्यूशन फीस की बात करें तो देखिए अगर आप हाइब्रिड प्रोग्राम में जाते हैं तो यहाँ पे आपकी tuition fees approx thirty four US dollar रहेगी, थर्टी फोर थाउजेंड यूएस डॉलर। वहीं पे अगर आप फुल टाइम के लिए जाते हैं तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर आपकी रहेगी।
और साथ ही में अगर बात करें लिविंग एक्सपेंस की, तो देखिए हाइब्रिड में अगर आप जाते हैं तो वन ईयर आपको रहना पड़ेगा, तो यहाँ पे वन ईयर में आपकी एटीन थाउजेंड यूएस डॉलर आएगी। अगर आप टू ईयर वहां पे रहते हैं तो आपकी थर्टी सिक्स थाउजेंड डबल हो जाएगी। वहीं पे यहाँ पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, यानी कि अगर आप हाइब्रिड करते हैं और वन ईयर मान के चलिए अगर आपका ऑनलाइन होता है, तो ऑनलाइन में क्या है कि जहां पे भी आप जॉब कर रहे होंगे वहां पे सैलरी वगैरह आपको मिल रही होगी, तो अप्रॉक्स आप ये मान सकते हैं हो सकता है कोई कम या ज्यादा भी कमा रहा हो, जिसमें पंद्रह हजार डॉलर आपकी एनुअली इनकम हो सकती है। तो इतनी आप ये माइनस करेंगे जो कि वहां पे आपको एक्स्ट्रा और देने पड़ेंगे। तो इस हिसाब से टोटल आपकी जो कॉस्ट आएगी हाइब्रिड में आपकी थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर अप्रॉक्स आपकी ये जो कॉस्ट है वो यहाँ पे निकल के आएगी। वहीं पे अगर हम बात करें कि अगर आप सिमिलर किसी full time on campus program में जाते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे लगभग एक लाख छह हजार यूएस डॉलर में आपकी जाएगी, जो कि इंडियन रुपीस में अगर कन्वर्ट करें अस्सी रुपीस के हिसाब से तो लगभग उनतीस लाख साठ हजार में आप इस हाइब्रिड प्रोग्राम के जरिए अपनी मास्टर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। बट अगर यहाँ पे फुल टाइम में अगर आप जाते हैं तो चौरासी लाख अस्सी हजार रुपए में आपकी मास्टर्स कंप्लीट होती है। तो ये तो सबसे पहला बेसिक डिफरेंस है जो कि हर किसी पे इफेक्ट डालता है, इंपैक्ट डालता है। तो वो सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी। अगर अब मैं यहाँ पे बात करूं तो देखिए ये जो आपका प्रोग्राम है वो है आपका ग्रेट लर्निंग अकेडमी की तरफ से आपको यहाँ पे study abroad प्रोग्राम आप सभी को दिया जाता है। अब देखिए आपको इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा चीजें जाननी है तो आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप फ्री में जाके कंसल्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप वहां पे रजिस्ट्रेशन करवाएं। हो सकता है कि आप अब्रॉड ना जाने वाले हो, आपका रिलेटिव जाने वाला हो, या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई जाने वाला हो, आपका पड़ोसी या आपका कलीग जो भी जाने वाला है आप उसे सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत ही बेहतरीन है। बेहतरीन इसलिए कि आपका अमाउंट सेव होता है, साथ ही में आपकी कम टाइम में सारी चीजें यहाँ पे कवर हो जाएंगी और एक अच्छी यूनिवर्सिटी से आपकी मास्टर्स कंप्लीट हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं save up to one third of your degree cost, तो यहाँ पे वन थर्ड यहाँ पे अपनी डिग्री की कॉस्ट बचा सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे get a work visa in the country of your choice, साथ ही में यहाँ पे no G R E no T L T F L required आपको नहीं चाहिए। साथ ही में यहाँ पे आप अगर प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरी चीजें आप देख सकते हैं। और ये जो अगर मैं बात करूं यहाँ पे इसकी जो सीट्स होती हैं वो बहुत ही जल्दी फिल हो जाती हैं, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जल्दी से जल्दी आप इसके लिए एनरोल करवा लें। अगर आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे तो ये आपका मास्टर प्रोग्राम जो रहेगा वो द यूनिवर्सिटी ऑफ एरिजोना से आप कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि यूएस की one of the best university है। साथ ही में पूरे वर्ल्ड में टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी में एक यूनिवर्सिटी काउंट की जाती है। अगर यहाँ पे हम मास्टर्स की बात करेंगे तो ए I N machine learning में अपनी जो मास्टर्स है वो आप कंप्लीट कर सकते हैं। M S information science and the machine learning में आपके पास रहेगा। साथ ही में आपका जो मास्टर्स रहेगी टू ईयर में आपकी कंप्लीट हो जाती है और ये आपकी हाइब्रिड होती है। हाइब्रिड मींस वन ईयर जो आपका रहेगा फर्स्ट ईयर आप सभी का ऑनलाइन हो जाता है, जिसमें आप अपने वीजा वगैरह की जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं, जिससे कि आपको कोई ज्यादा पैनिक सिचुएशन क्रिएट नहीं होगी कि मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा। जो आपकी सेकंड ईयर रहेगी, सेकंड ईयर आपका कैंपस में जाके रहेगा। तो सेकंड ईयर आप अपनी कैंपस से कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपके बहुत सारे कॉस्ट भी बचते हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस भी यहाँ पे बच जाते हैं और ये बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे ब्राउज का ऑप्शन दिया गया है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने लिंक आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही में why study abroad, how much does it cost study abroad, वो सारी चीजें आप सभी को यहाँ पे दी गई हैं, तो आप इसके बारे में पूरी चीजें ले सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे जो लर्नर टेस्टिमोनियल्स हैं उसके बारे में आप देख सकते हैं। बहुत सारे अलग-अलग कंट्रीज से यहाँ पे स्टूडेंट ने अपना कंप्लीट किया है। ऐसा नहीं है इंडिया से, आउट ऑफ इंडिया के स्टूडेंट भी यहाँ के थ्रू जाते हैं और वो अपनी जो डिग्री है द यूनिवर्सिटी ऑफ एरिजोना से कंप्लीट करते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ एरिजोना जो कि आपके यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है। तो यहाँ पे आप सभी लोग जा सकते हैं और पूरी जो भी इंफॉर्मेशन आप सभी को लेनी है आप जाके ले सकते हैं। लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। आप सभी को बहुत ज्यादा नीड थी और बहुत ज्यादा डिमांड थी कि ऐसी वीडियो बनाई जाए जिससे कि ये क्लियर हो कि हम किस यूनिवर्सिटी के लिए जा सकते हैं और कहां से एक अच्छा कोर्स या अच्छी मास्टर्स अपनी कंप्लीट कर सकते हैं। तो वो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दिया है। तो अगर आप नहीं जाना चाहते हैं और कोई जाना चाहता है तो प्लीज आप इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, हो सकता है कि आपकी वजह से उसकी हेल्प हो जाए। सो फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। So thank you for watching.